हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Jankari in hindi में। दोस्तों, कई हफ्तों की मेहनत के बाद आखिरकार एलन मस्क ने ट्विटर को 44 बिलियन डॉलर में खरीद ही लिया। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में जानेंगे ट्विटर के नए मालिक और दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति एलन मस्क के बारे में। चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं उनके प्रारंभिक जीवन से। दोस्तों, उनका जन्म दक्षिण अफ्रीका में प्रिटोरिया ट्रांसवाल में हुआ। वो उनके तीन भाई बहन थे, जिनमें एलन मस्क सबसे बड़े थे। दोस्तों, उनके पिता एरोल मस्क इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और पायलट भी थे। दोस्तों, वही उनकी माँ मई मस्क एक डाइटिशियन थी। एलन जब बहुत छोटे थे तभी उनके माता-पिता का डिवोर्स हो गया था और उन्हें अपने पिता के साथ रहने का मौका मिला था। अब दोस्तों जानते हैं उनके एजुकेशन के बारे में। दोस्तों, एलन मस्क बचपन से ही बहुत ही मेहनती और उनको पढ़ा पढ़ने में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्ट था। दोस्तों, उन्होंने 12 साल की उम्र में उतनी किताबें पढ़ ली जितनी कि ग्रेजुएशन करने वाले स्टूडेंट्स भी नहीं पढ़ पाते। दोस्तों, बचपन में ही कंप्यूटर में इंटरेस्ट रखने वाले एलन मस्क ने कंप्यूटर में प्रोग्रामिंग सीखकर एक गेम बनाया और ये गेम उन्होंने एक अमेरिकी कंपनी को 500 डॉलर में बेच दिया। दोस्तों, अब थर्ड पॉइंट है रॉकेट साइंस उन्होंने पढ़ा और उन्होंने बना डाला रॉकेट। तो दोस्तों, बचपन से ही फिजिक्स और कंप्यूटर में इंटरेस्ट रखने वाले एलन मस्क ने एक साल के अंदर ही खुद का रॉकेट तैयार कर लिया, जिसके बाद उन्होंने स्पेसएक्स कंपनी का निर्माण भी किया। हालांकि एलन का पहला रॉकेट फेल हो गया, चौथी बार में उनको सफलता मिली। उन्होंने बहुत कम लागत में रॉकेट तैयार किया और उसे अंतरिक्ष तक पहुंचाया। दोस्तों, अब जानते हैं उनके हायर एजुकेशन के बारे में। दोस्तों, एलन को हायर एजुकेशन के लिए 1988 में कनाडा पासपोर्ट मिल गया, जिसके बाद उन्होंने साउथ अफ्रीका छोड़ दिया और किंगस्टन ओंटारियो के क्वीन यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया। दोस्तों, 1997 में फिजिक्स और अर्थशास्त्र में ग्रेजुएशन की डिग्री प्राप्त की और फिर वो पीएचडी करने के लिए कैलिफोर्निया, कैलिफोर्निया चले गए। फिफ्थ नंबर पे है दोस्तों टेस्ला और एलन मस्क। दोस्तों, एलन मस्क विश्व में प्रख्यात है और ये बात किसी से नहीं छिपी कि टेस्ला का इसमें सबसे बड़ा हाथ है। दोस्तों, टेस्ला कंपनी जब एलन के पास आई तो उन्होंने कई टेक्नोलॉजी को बदलकर सस्ती दरों में इलेक्ट्रिकल कारों का निर्माण कराया, जिससे ये कारें बहुत तेज़ी से बिकने लगी।
दोस्तों, एलन को बचपन में उनके जो फ्रेंड्स थे वो काफ़ी परेशान करते थे, जिसके कारण अक्सर एलन मस्क की लड़ाई भी हो जाती थी। दोस्तों, वो एक बार उनसे लड़ाई करते हुए सीढ़ी से गिर गए थे और बेहोश हो गए थे। उसके बाद, उस घटना के बाद आज तक एलन मस्क को सांस लेने में तकलीफ होती है। दोस्तों, सेवेंथ नंबर पे है सोलर सिटी और टेस्ला। दोस्तों, एलन ने 2006 में अपने चचेरे भाई की कंपनी सोलर सिटी में इन्वेस्ट किया और बहुत ही कम समय में इस कंपनी को अमेरिका की दूसरी सबसे बड़े सोलर कंपनी के रूप में विकसित कर दिया। दोस्तों, साल 2013 में इस कंपनी का एलन मस्क ने टेस्ला में विलय किया और आज सोलर सिटी और टेस्ला मिलकर नई टेक्नोलॉजी पर काम कर रहे हैं। एट्थ नंबर पे है विश्व के सबसे रईस व्यक्ति। दोस्तों, फोर्ब्स 2022 की सूची में एलन को पूरे विश्व में अमीर व्यक्तियों की सूची में पहले स्थान पर रखा गया है। एलन की नेटवर्थ 257 बिलियन डॉलर है। वो अपनी कंपनी स्पेसएक्स के माध्यम से पृथ्वी के ट्रांसपोर्टेशन में रिवॉल्यूशन लाने के लिए काम कर रहे हैं। दोस्तों, मई 2002 में एलन ने स्पेसएक्स की स्थापना की और वो कंपनी के सीईओ और सीटीओ भी थे। दोस्तों, कंपनी के पहले दो रॉकेट थे, फैल्कन 1 और फैल्कन 9 था और पहला अंतरिक्ष यान था ड्रैगन। सितंबर 2008 में फैल्कन एक रॉकेट ने एक उपग्रह को पृथ्वी की कक्षा में स्थापित किया और इस प्रकार यह पहला निजी रूप से फंडेड लिक्विड फ्यूल्ड रॉकेट बन गया। तो दोस्तों, ये थी एलन मस्क के बारे में जुड़ी कुछ बातें। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें। थैंक यू दोस्तों।